ये देखिए गाइस, Singhare ki sabji कितनी यम्मी और कितनी डिलीशियस लग रही है देखने में ही। तो आज की हमारी ये रेसिपी, चलिए देखते हैं ये हमने कैसे बनाई है अपनी ये रेसिपी। एक बात और गाइस, अगर हमारी ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ प्लीज़ कमेंट जरूर करिए करिए और लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए एंड शेयर करिए।
हेलो एवरीवन, हम Chhaya mishra आप सबका स्वागत करते हैं अपने चैनल Chhaya mishra में। तो चलिए देखते हैं आज की हमारी रेसिपी कि आज हम आप लोगों के लिए क्या लाए हैं। तो चलते हैं किचन की तरफ।
आज देखिए गाइस, हम बनाने जा रहे हैं Singhare ki sabji, क्योंकि इस टाइम स्टार्ट हो गए हैं। और ये जो होता है बहुत मुलायम, बहुत अच्छा सिंघाड़ा होता है। ये देखिए आप ऐसे तोड़ने पर टूट जाता है, बहुत अच्छा, बहुत मीठा लगता है। तो चलिए बना लेते हैं, देख लेते हैं। एक ये मीडियम साइज का टमाटर, दो हरी मिर्च, एक इंच अदरक का टुकड़ा, एक मीडियम साइज का प्याज। अगर आप लहसुन खाते हो तो लहसुन भी डाल सकते हैं इसमें, ठीक है। तो इसका हम बना लेंगे पेस्ट। ये देखिए गाइस, पीस पीस लिया है वो पेस्ट हमने। तो ये हमने देखिए दो से तीन, लगभग चार स्पून हमने ऑयल डाल दिया है इसमें, ठीक है। तो इसको पका लेंगे क्योंकि सरसों का ऑयल है। ये देखिए गाइस, हमने एक हाफ टेबल स्पून जीरा ले लिया है जो कि इसमें हम डाल देंगे, तो ये फ्राई हो जाएगा। ये देखिए गाइस, जीरा हो चुका है। तो अपना ये टमाटर का पेस्ट डालेंगे। ये देख सकते हैं गाइस, ये सिंघाड़े हैं, हम इसके टुकड़े कर लेंगे। आप चाहें तो आप समूचे भी रख सकते हैं। देखिए एक सिंघाड़े के हमने चार टुकड़े करे हुए हैं, ठीक है। सारे ऐसे ही कर लेंगे। ये देखिए गाइस, मसाला हमारा भुन चुका है, ऑयल दिखने लगा है। तो अब इसमें हम डालेंगे एक एक टेबल स्पून धनिया पाउडर, ठीक है, और हाफ टेबल स्पून हल्दी पाउडर। देखिए मसाले हम बहुत कम यूज कर रहे हैं और रेड मिर्च वगैरह नहीं यूज करी है, क्योंकि देखिए छोटे बच्चे हैं, हमने बताया आपको है, तो इस वजह से। और ये थोड़ी सी दो चुटकी हींग, बस इतने मसाले ऐड करेंगे और ज्यादा हम कोई मसाले ऐड नहीं करेंगे। देखिए गाइस, हमारी जो रेसिपी है वो कोई भी बनाए, चाहे वो बिगनर बनाए या कोई भी, क्योंकि हम ज्यादा मसाले ऐड नहीं करते हैं, इस वजह से किसी को भी बनाने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। हम जनरली वही मसाले यूज करते हैं जो सबके घर में अवेलेबल होते हैं हर वक्त, ठीक है। तो देखिए हमारी जो सब्जी है, मसाला भुन चुका है, ये आप साइड में देख सकते हैं, सारा की ऑयल आ चुका है। तो ये अपने हमने कटे हुए सिंघाड़े हैं, इसमें ऐड करेंगे, ठीक है। और लगभग लगभग एक एक से दो मिनट इनको हम भून लेंगे अच्छे से इसी मसाले के साथ में। ये देखिए गाइस, एक टेबल स्पून हम डालेंगे नमक, या स्वाद अनुसार नमक कर लें, ठीक है। आप अगर सूखा बनाएं, ये सब्जी आप सूखी भी बना सकते हैं, तो आप उसके हिसाब से नमक डालें। हम ये ग्रेवी वाली सब्जी बनाएंगे तो उसके हिसाब से नमक ऐड कर रहे हैं, ठीक है। ये देखिए, तो इसको अब एक मिनट के लिए फ्राई करेंगे।
ये देखिए गाइस, ये थोड़ी सी हमने कस्तूरी मेथी ली है, ठीक है, इसको भी हम मसल के इसमें ऐड कर देंगे, इससे खुशबू बहुत अच्छी आएगी। और अब इसके साथ में हम भून लेंगे सिंघाड़ों को दो मिनट तक। ये देखिए गाइस, हमारा ये भून चुका है और इसमें आप देख सकते हैं यहाँ पर सब जगह पर ऑयल दिखने लगा है, ठीक है। अच्छे से सिंघाड़ा हमारा भुन गया है, ठीक है। तो अब इसमें हम पानी डालेंगे ग्रेवी के लिए, तो आप अपने हिसाब से डालें। देखिए हमने एक कटोरी डाली हुई है, तो अभी इसमें हम एक कटोरी और पानी ऐड करेंगे क्योंकि हमारा पकेगा तो उसमें जलेगा पानी, ठीक है। ये देख सकते हैं, तो एक कटोरी और हमने ऐड कर दिया है। अब इसको हम अच्छे से पका लेंगे जब तक ये बॉयल होगा। ये देखिए गाइस, पकते हुए टाइम हो चुका है, तो हमारी ग्रेवी हमें जितनी रखनी है उतना हो चुका है। और ये देखिए हम इस तरह से ले के देख लेंगे कट करके कि हमारा सॉफ्ट हो गया है या नहीं। ये देखिए अच्छे से सॉफ्ट हो गया है, तो हमारा बन चुकी है सब्जी। इसको हम बंद करेंगे फ्लेम और सर्व करेंगे। तो सर्व करते हैं। ये देखिए गाइस, इसमें हम डालेंगे अपने हाफ टी स्पून गरम मसाला और फिर इसको हम सर्व करेंगे, ठीक है। ये देखिए गाइस, सर्व कर दिया है। और अब हम इसमें ग्रीन धनिया से गार्निश करेंगे। तो देख सकते हैं आप लोग हमारी सब्जी कितनी यम्मी लग रही है और कितनी टेस्टी लग रही है देखने में। तो आज की हमारी ये रेसिपी अगर आपको पसंद आई हो तो please like, subscribe and share. मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Thank you, bye bye.